टीटी नगर थाना इलाके में पिछले दिनों नगर निगम अधिकारी कमर शाकिब को तमाचा मारने वाले बदमाश अल्ताफ के घर पर शनिवार को निगम ने बुलडोजर चला दिया। निगम अधिकारियों का कहना है कि वार्ड नंबर 25 के बानगंगा में अल्ताफ ने अवैध रूप से मकान बनाया है। नगर निगम द्वारा की जा रही कार्रवाई के दौरान जमकर हंगामा हुआ। इस दौरान भारी पुलिस बल भी तैनात रहा। इधर कांग्रेस के नेता प्रतिपक्ष शबिस्ता जकी भी अपने समर्थकों के साथ पहुंची। यहां उनकी शाकिब से जमकर बहस हुई। जकी ने शाकिब पर वसूली करने तक के आरोप लगा दिए। न्यू मार्केट के हकर्स कॉर्नर पर 20 अगस्त को निगम के अतिक्रमण अमला कार्रवाई करने पहुंचा था। यहां पर अल्ताफ, मनोज और एजाज ने हंगामा खड़ा कर दिया था और अतिक्रमण अमले से गाली गलौज करने लगे थे। विरोध करते हुए उन्होंने क्षेत्र के अतिक्रमण प्रभारी आकाश मिश्रा, राजीव व नावेद के साथ मारपीट कर दी थी। इसी बीच बीच बचाव करने आए अधिकारी कमर शाकिब को अल्ताफ ने तमाचा मार दिया था। घटना की जानकारी मिलते ही भारी पुलिस बल मौके पर पहुंच गया था। पुलिस ने आरोपी एजाज बैग और मनोज लोधी को गिरफ्तार कर लिया था, जबकि अल्ताफ अब भी फरार है। उनके खिलाफ शासकीय कार्य का बाधा पहुंचने, मारपीट, गाली गलौज व धमकी का प्रकरण दर्ज किया था। पुलिस का कहना है कि अल्ताफ के खिलाफ टीटी नगर श्यामला हिल से थाना में एक दर्जन से अधिक प्रकरण दर्ज है। निगम अमला अब बानगंगा स्थित अल्ताफ का घर तोड़ने पहुंचा तो उसके परिजनों ने विरोध करना शुरू कर दिया। उनका कहना था कि हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है। गैस राहत के तौर पर मिली राशि से उन्होंने घर बनाया है। अब निगम अवैध कब्जा बताकर तोड़ रही है। रहवासियों, परिजनों और कांग्रेसियों ने जमकर हंगामा किया, लेकिन पुलिस बल की मौजूदगी में कार्रवाई को अंजाम दिया गया है।